आज के इस वीडियो में बात करते हैं मॉलिक्यूलर Orbital थ्योरी की। ये मॉलिक्यूलर Orbital थ्योरी होती क्या है और कैसे मॉलिक्यूलर Orbital डायग्राम बनता है, पूरी बात समझते हैं। तो देखिए, जो मॉलिक्यूलर Orbital थ्योरी है वैलेंस बॉन्ड थ्योरी के बाद डेवलप की गई। वैलेंस बॉन्ड थ्योरी कहती थी कि ऑक्सीजन का मॉलिक्यूल डायमैग्नेटिक है, जबकि रियलिटी में ऑक्सीजन का मॉलिक्यूल पैरामैग्नेटिक है। तो देखिए, valence bond theory explained O2 molecule is diamagnetic ना, लेकिन ऐसा होता नहीं, ये फॉल्स है स्टेटमेंट, गलत है। तो उसी को एक्सप्लेन करने के लिए, यानी for explaining paramagnetic behaviour, for explaining paramagnetic behaviour of oxygen, molecular orbital theory was developed. हाँ? तो ये जो वैलेंस बॉन्ड थ्योरी है, बोलते थे कि ऑक्सीजन का मॉलिक्यूल कैसा है, डायमैग्नेटिक है। डायमैग्नेटिक मतलब कोई अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं है। डायमैग्नेटिक मतलब कोई अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं है, जबकि एक्चुअली ऐसा होता है कि जो ऑक्सीजन का मॉलिक्यूल है ना, वो पैरामैग्नेटिक होता है। पैरामैग्नेटिक मतलब अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होते हैं और डायमैग्नेटिक मतलब कोई अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं होते हैं। तो इसी को एक्सप्लेन करने के लिए डेवलप की गई मॉलिक्यूलर Orbital थ्योरी। डेवलप किसने किया था? पॉलिंग ने। यानी molecular orbital theory develop by, by Pauling, scientist का नाम है, पॉलिंग ने डेवलप किया। और इम्पोर्टेंट पॉस्टुलेट्स की अगर बात करें तो पहला पॉस्टुलेट इस तरह से है। इम्पोर्टेंट पॉस्टुलेट्स की अगर बात करते हैं तो इसमें कई पॉस्टुलेट्स हैं, लेकिन यहाँ पे सिर्फ इम्पोर्टेंट डेवलप डिस्कस किए जाते हैं। तो पहला पॉस्टुलेट इस, इस तरह से है कि molecular orbital formed by combination of atomic orbital, यानी atomic orbital Combine together forming molecular orbital, molecular orbital ना। इसको यूँ समझ लीजिए कि जैसे एक एटम दूसरे एटम से कंबाइन होकर क्या बनाता था, मॉलिक्यूल ना, उसी तरीके से atomic orbital atomic orbital combine हो क्या बनाएगा, मॉलिक्यूलर Orbital. ये मॉलिक्यूलर Orbital है, यानी molecular orbital is formed by combination of atomic orbital, या उसी को दूसरी भाषा में लिखा है एटॉमिक, यहाँ पे Orbital है, atomic orbital combine together forming molecular orbital, ठीक। और दूसरा पॉइंट इस तरह से है कि कितने मॉलिक्यूलर Orbital बनेंगे जितने एटॉमिक Orbital कंबाइन होंगे, यानी नंबर ऑफ मॉलिक्यूलर Orbital ना, number of molecular orbital is formed is equal to number of atomic orbital combined, यानी उतने ही मॉलिक्यूलर Orbital बनेंगे, number of molecular orbital formed ना is equal to number of atomic orbital combined, यानी यानी एक एटॉमिक Orbital एक एटॉमिक Orbital से कंबाइन होगा तो कितना बन जाएगा, दो मॉलिक्यूलर Orbital. या यूँ समझ लीजिए कि एक एस प्लस एस कंबाइन हो तो कितना बनेगा, टू एस मॉलिक्यूलर Orbital. उसी तरीके से पी और पी कंबाइन होगा तो पी में कितने होते हैं, थ्री होते हैं, इसमें इसमें भी थ्री, तो कितना बनेगा, सिक्स पी मॉलिक्यूलर Orbital, इस तरह से बनेगा। यानी सिंपल से पास्टुलेट्स है, यानी number of molecular orbital formed is equal to number of atomic orbital combined. जितने भी एटॉमिक Orbital कंबाइन होंगे उसी के करस्पॉन्डिंग मॉलिक्यूलर Orbital बनेंगे, और जितने भी बन रहे हैं ना, यानी जितने भी बन रहे हैं उसमें से 50% बॉन्डिंग होंगे, 50% एंटी बॉन्डिंग, यानी अमंग टोटल मॉलिक्यूलर Orbital ना 50% molecular orbital are bonding and remaining 50% molecular orbital are anti bonding, यानी 50% बॉन्डिंग होंगे, 50% क्या होंगे, एंटी बॉन्डिंग होंगे।
इसका मतलब क्या हुआ कि जैसे मान लीजिए कि इधर से एक एस Orbital है, इधर से एक एस Orbital है, वन एस मान लीजिए वन एस है, तो ये अभी एटॉमिक Orbital है, ये भी क्या है, एटॉमिक Orbital. तो इधर से जुड़ेगा, इधर जुड़ेगा, तो बीच में क्या बनेगा, मॉलिक्यूलर Orbital. एटॉमिक Orbital, ये भी एटॉमिक Orbital, बीच में क्या बनेगा, मॉलिक्यूलर Orbital. तो अब देखिए बीच में बनेंगे कितने, दो, क्योंकि बोल रहा है एक या इधर से कंबाइन होगा, एक इधर से कंबाइन होगा, तो टू बनेगा, टू मॉलिक्यूलर Orbital बनेंगे, और टू का फिफ्टी परसेंट बॉन्डिंग और फिफ्टी परसेंट एंटी बॉन्डिंग। तो देखिए एक यहाँ पे Orbital इस तरह से बन जाएगा, दूसरा Orbital ऐसे बन जाएगा, क्योंकि देखिए वन एस ऐसे बनाएंगे, ये वन एस है, वन एस में कितने इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन, इधर भी दो इलेक्ट्रॉन, ये कंबाइन हुए। तो देखिए ये जो नीचे वाला है ना, उसको क्या बोलते हैं, ये जो नीचे वाला Orbital है उसको बोलते हैं बॉन्डिंग, क्योंकि इसकी एनर्जी क्या है, कम है, और ऊपर वाला जो है उसको एंटी बॉन्डिंग बोलते हैं। तो एंटी बॉन्डिंग जो है इसको स्टार से डिनोट करते हैं। तो इसको आप लिखेंगे वन एस स्टार, इसको क्या लिखेंगे, सिग्मा वन एस, ठीक है, और ये सिग्मा वन एस स्टार। तो जो स्टार मतलब क्या होता है, एंटी बॉन्डिंग। तो सिग्मा वन एस बना, इधर से देखिए कुल कितने इलेक्ट्रॉन हैं, फोर ना, तो दो इलेक्ट्रॉन इसमें हो जाएंगे और दो इलेक्ट्रॉन इसमें हो जाएंगे। तो अभी बस इतना समझ लीजिए कि जितना भी टोटल मॉलिक्यूलर Orbital बनेगा उसका फिफ्टी परसेंट बॉन्डिंग होगा जिसकी एनर्जी कम होगी, एंड फिर रिमेनिंग fifty percent anti bonding होगा जिसकी एनर्जी ज़्यादा होगी। और ये जो बनता कैसे है, molecular orbital formation takes place by L C A O method. L C A O method मतलब linear combination of atomic orbital, यानी एक मेथड है जिसको बोलते हैं L C A O method. तो ये जो L C A O method क्या है, linear combination of atomic orbital. तो इसमें लीनियर कॉम्बिनेशन में मतलब क्या है कि एस किससे कंबाइन होगा, एस से, ठीक, पी एक्स किससे कंबाइन होगा, पी एक्स से ना, और पी वाई किससे कंबाइन होगा, पी वाई से। लीनियर कॉम्बिनेशन मतलब एक्स एक्सिस वाला एक्स एक्सिस से कंबाइन होगा, वाई एक्सिस वाला वाई एक्सिस से कंबाइन होगा, और पी जेड वाला किससे कंबाइन होगा, पी जेड से। यानी इसी को बोलते हैं L C A O method. यानी एस वाला किससे कंबाइन होगा, एस से कंबाइन होगा, इसी को बोलते हैं लीनियर कॉम्बिनेशन। मतलब मॉलिक्यूलर Orbital थ्योरी के अनुसार एस पी एक्स से कंबाइन नहीं होगा, ना, या फिर पी एक्स जो है पी वाई से कंबाइन नहीं होगा। तो मतलब यस यस से कंबाइन होगा, पी एक्स एक्स से कंबाइन होगा, पी वाई पी वाई से कंबाइन होगा, पी जेड पी जेड से कंबाइन होगा, मतलब एक्सियल कॉम्बिनेशन होगा। इसीलिए बोलते हैं linear combination of atomic orbital, यानी जो सेम सिमेट्री में होंगे, सेम एक्सिस पर होंगे, उन्हीं के आपस में कॉम्बिनेशन होगा। और पांचवा पॉइंट है, in molecule electrons are present in new orbital known as molecular orbital, but in atom electrons present in atomic orbital. Shape of molecular orbital depend on shape of combining atomic orbital. Shape of molecular orbital किस बात पे डिपेंड करेगा? Depend on shape of combining orbital. यानी मॉलिक्यूलर Orbital का शेप कैसा होगा वो इस बात पे डिपेंड करेगा कि कंबाइनिंग Orbital कैसे हैं। यानी एस वाला कंबाइन होगा तो अलग शेप का बनेगा, पी वाला कंबाइन होगा तो अलग शेप का बनेगा। और सातवां पॉइंट है फिलिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन, यानी इलेक्ट्रॉन भरने का जो रूल है, filling of electron in molecular orbital follow Aufbau, Aufbau Hund's rule and Pauli exclusion principle. Pauli exclusion principle तीन रूल फॉलो करेगा, एक आफबाउ रूल फॉलो करेगा, हुंड्स रूल फॉलो करेगा और पाउली एक्सक्लूजन प्रिंसिपल फॉलो करेगा। तो ये जो तीनों रूल पहले उसमें पढ़ चुके हैं स्ट्रक्चर ऑफ एटम में, तो वही तीनों रूल फॉलो होंगे। आफबाउ प्रिंसिपल इस तरह से है, और हुंड रूल भी उसी में है और पाउली एक्सक्लूजन प्रिंसिपल भी उसी में है। पाउली एक्सक्लूजन प्रिंसिपल ये बोलता है कि no two electron in an atom have equal set of all four quantum number. चारों क्वांटम नंबर किसी भी इलेक्ट्रॉन की एक जैसी नहीं हो सकती। और हुंड्स रूल बोलता है कि pairing of electron does not takes place until each suborbital contain one electron. और आफबाउ रूल बोलता है कि electron filled in increasing order of energy. इस तरह से ये तीनों रूल पहले पढ़ चुके हैं स्ट्रक्चर ऑफ एटम में, तो वही फॉलो होंगे यहाँ पे। और एक पॉइंट है, if electron present in if electron present in molecular orbital, if electron present in molecular orbital stabilized molecule and if electron present in anti-bonding molecular orbital destabilized molecule, molecule को destabilize करेगा। और नेक्स्ट पॉइंट है nine, if electron present, if elect, if unpaired electron, unpaired electron present, that molecule is paramagnetic. अगर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होगा तो मॉलिक्यूल क्या होगा, पैरामैग्नेटिक होगा। और नेक्स्ट पॉइंट है tenth, bond order equal to क्या होगा, number of electron in bonding molecular orbital minus number of electron in anti bonding molecular orbital upon two. ये है बॉन्ड ऑर्डर। अब किसी केस में अगर बॉन्ड ऑर्डर जीरो है, in case when bond order is zero, molecule does not exist. किसी केस में अगर बॉन्ड ऑर्डर जीरो है तब मॉलिक्यूल एग्जिस्ट नहीं करेगा। तो इस तरह से ये मॉलिक्यूलर Orbital थ्योरी है। टोटल इलेवन पॉस्टुलेट्स हैं और इलेवन पॉस्टुलेट्स के बेसिस पर हम लोग ऑक्सीजन का molecular orbital energy level diagram बना सकते हैं और उसमें ये देखेंगे कि दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं ना। तो इसको समझने के लिए आप यहाँ पे इस तरह से देख लीजिए कि जैसे ऑक्सीजन है ना, तो ऑक्सीजन है उसका electronic configuration one S two, two S two, two P four ऐसे होगा। और एक ऑक्सीजन का हुआ, दूसरे ऑक्सीजन का भी one S two, two S two, two P four होगा। ये दोनों ऑक्सीजन का है। तो देखिए वन एस वन एस से कंबाइन होगा, टू एस टू एस से कंबाइन होगा, two P four two P four से कंबाइन होगा। तो इस तरह से यहाँ पे ऐसे बना देते हैं। ये ए एटॉमिक Orbital है, ए एटॉमिक Orbital, ए भी एटॉमिक Orbital है। यहाँ पे मान लीजिए वन एस है, यहाँ पे वन एस है, इससे कम यहाँ पे दो इलेक्ट्रॉन है ऐसे, ठीक है। अब ये दो इलेक्ट्रॉन है तो अब इसमें यहाँ पे बन गया दो ठो, fifty percent bonding, fifty percent anti bonding. तो देखिए दो इलेक्ट्रॉन में से एक इधर आएगा, एक इधर आएगा, ऐसे इलेक्ट्रॉन हो गया, फिर एक इलेक्ट्रॉन इधर जाएगा ना, तो इसको बोलते हैं सिग्मा वन एस टू, इसको sigma star one S two बोलते हैं। देखिए एक इधर से मिला, एक इधर से दो ठो बन गया। उसी तरीके से देखिए टू एस का भी होगा, ये टू एस है, इधर भी क्या है टू एस है, इसमें भी दो इलेक्ट्रॉन, तो इसका भी फिफ्टी परसेंट बॉन्डिंग बनेगा, फिफ्टी परसेंट एंटी बॉन्डिंग बनेगा इस तरह से। हाँ, तो एक इलेक्ट्रॉन इसमें से इधर आएगा, एक इलेक्ट्रॉन इसमें से इधर आएगा, फिर इधर उसी तरीके से। तो ये जो सिग्मा स्टार है, ऊपर वाला एंटी बॉन्डिंग होता है, तो सिग्मा स्टार इसको क्या लिखेंगे टू एस, और इसको सिग्मा टू एस लिखेंगे, क्योंकि नीचे वाला स्ट्रांग बॉन्ड है तो सिग्मा, ऊपर वाला एंटी बॉन्डिंग। अब बच्चा टू पी फोर यहाँ पे देखिए वन टू थ्री फोर ना, यहाँ भी वन टू थ्री फोर इस तरह से। तो इधर से तीन Orbital मिल रहे हैं, ये टू पी फोर है, यहाँ भी टू पी फोर है, फोर जो इलेक्ट्रॉन है, तो तीन Orbital इधर से, तीन Orbital इधर से, कुल कितने बनेंगे छः। छः में से तीन बॉन्डिंग होंगे, तीन एंटी बॉन्डिंग होंगे। तो देखिए इस तरह से ऐसे तीन, एक और क्या हो गए बॉन्डिंग, इसी के जस्ट अपोजिट बना देते हैं तीन एंटी बॉन्डिंग ना। तो अब देखिए इस तरह से है, ऐसे ऐसे मिला देते हैं इसको ताकि पता चले कि किससे डिराइव हुआ है ऐसे। तो देखिए एक इलेक्ट्रॉन इधर से, एक इलेक्ट्रॉन इधर से आएगा तो इसमें आ जाएगा, तो इसको बोलते हैं सिग्मा टू पी जेड ना। और यहाँ पे क्या है, pi two P Y pi two P Z, क्योंकि दो एटम के बीच में एक ही सिग्मा बॉन्ड होता है, रिमेनिंग पाई होते हैं, ठीक है। तो अब एक इलेक्ट्रॉन फिर इधर से आएगा इसमें, फिर इधर से, फिर इस तरह से, तो कुल कितने इलेक्ट्रॉन हो गए, छः। देखिए इधर चार इलेक्ट्रॉन इधर हैं, फोर इलेक्ट्रॉन इधर हैं, तो कुल छः इलेक्ट्रॉन इसमें हो गए और बचा अभी दो इलेक्ट्रॉन, तो एक यहाँ पे आएगा। तो देखिए दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है ना इसमें, दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन हैं इसलिए पैरामैग्नेटिक है। दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होने की वजह से पैरामैग्नेटिक है। इसका नामकरण इसी के जस्ट अपोजिट होगा। तो देखिए pi anti bonding two P Z और इसका होगा pi anti bonding two P Y ना। और यहाँ पे ये जो है ये है सिग्मा, इसी का जस्ट अपोजिट, यानी इसका जस्ट अपोजिट ए है, इसका जस्ट अपोजिट ए है। तो यहाँ पे सिग्मा टू पी जेड है, तो यहाँ पे sigma anti bonding two P Z इस तरह से। तो इस तरह से जो ऑक्सीजन का molecular orbital energy level diagram है उसमें दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, इसलिए ऑक्सीजन का मॉलिक्यूल पैरामैग्नेटिक है। तो इसीलिए थ्योरी डेवलप की गई।